रिसेंटली मैंने एक चैनल पर एक वीडियो पोस्ट किया था जहां पर मैंने 10 हिडन स्टॉक्स बताए थे जो आने वाले तीन चार सालों के अंदर आपके पैसे को कई गुना मल्टीप्लाई कर सकते हैं। यानी कि ये सभी ऐसे multibagger स्टॉक हैं जो आपको long term में भी अच्छा प्रॉफिट देंगे और अगर आप शॉर्ट टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से भी जाते हो तो आपको अच्छा रिटर्न्स, अच्छा प्रॉफिट ये stock देने वाले हैं। बट आज की वीडियो में मैं ऐसे stock कवर कर रहा हूँ जो सात stock आपको करोड़पति बनाने का भी दम रखते हैं। यानी कि अगर इनमें से कोई भी stock आप आज के दिन खरीद कर छोड़ देते हैं दस साल, पंद्रह साल, बीस साल के लिए, तो ये अकेला stock आपको करोड़पति बना सकता है। मैंने यहाँ सात stock चूज़ किए हैं, आप किसी भी stock में खरीदारी कर सकते हो और हो सकता है ऑलरेडी आपके पास इनमें से कोई stock हो। तो वीडियो को शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट रहेगी, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना एंड अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है चैनल पर तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियोस पोस्ट करूँगा उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच जाए। सबसे पहले अगर मैं stock की बात करूँ तो यहाँ रहने वाला है साउथ इंडियन बैंक। छोटा सा stock है और अगर हम बात करें तो एक प्राइवेट बैंक देखने को मिलता है। मार्केट कैप अगर देखोगे तो सैंतीस सौ करोड़ का, तीन हज़ार सात सौ करोड़ का मार्केट कैप है और स्मॉल कैप ये हमको देखने को मिलता है। अगर हम बात करें फंडामेंटल्स की तो पिछले कुछ समय से काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स देखने को मिल रहे हैं और जो एनुअली फाइनेंशियल रिजल्ट का ट्रेंड है अब वो भी इम्प्रूव होता हुआ नज़र आ रहा है। ऑलरेडी इस stock में मैंने पहले भी रिकमेंडेशन दिया था, उस समय काफ़ी सस्ती वैल्यूएशन पे ये stock चल रहा था, बट अभी काफ़ी अच्छा भाग चुका है। और अगर पिछले एक साल की परफॉर्मेंस की बात करें तो सौ परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न इसने पिछले एक साल में बना कर दिया है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो इस stock में कितना ज़बरदस्त पैसा आने वाले समय में भी हमको बनता हुआ देखने को मिल सकता है, क्योंकि बड़े-बड़े दिग्गज इस वक्त बैंकिंग स्टॉक्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा बुलिश हैं। तो हम बड़े stock में ना जाकर एक छोटे stock को यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं जिसका नाम है South Indian Bank. Second stock की मैं अगर बात करूँ तो वो रहने वाला है Triveni engineer and industry limited. इस stock में अगर हम देखें तो शुगर इंडस्ट्री से ये stock बिलोंग करता है। मार्केट कैप इसका ऑलमोस्ट 6,800 करोड़ रुपए का देखने को मिलता है। फंडामेंटली ये भी बहुत शानदार कंपनी है और फाइनेंशियल ट्रेंड इसका भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो रहा है। पिछले एक साल की अगर हम बात करें stock की तो बहुत ज़्यादा तेज़ी इस stock में नहीं आई है, बट इसने नौ से दस परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया है। long term के पॉइंट ऑफ व्यू से ये stock बहुत ही ज़बरदस्त रह सकता है, क्योंकि एक तो शुगर इंडस्ट्री से बिलोंग करता है, सेकंड कंपनी एथेनॉल पे भी काम करती है और एथेनॉल के लिए ऑलरेडी आने वाले दो से तीन साल का गवर्नमेंट का भी प्लान है कि फ्लेक्स फ्यूल के व्हीकल देखने को मिलेंगे। जैसे अभी गाड़ियाँ पेट्रोल से या डीजल से चलती हैं, उसी तरीके से फ्लेक्स फ्यूल की गाड़ियाँ आएंगी। जो फ्लेक्स फ्यूल है यानी कि हमारे जो भी शुगर इंडस्ट्री के stock एथेनॉल प्रोड्यूस करेंगे उस एथेनॉल से गाड़ियाँ चलेंगी। फ्लेक्स फ्यूल व्हीकल उनको बोलते हैं।
आने वाले दो से तीन सालों में मार्केट में वो भी हमको देखने को मिल जाएंगी। उस समय ये stock बहुत ही ज़्यादा डिमांड में रहेंगे। एंड ये भी एक स्मॉल कैप का stock है। stock फंडामेंटली काफ़ी अच्छा है। long term के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप जाते हो बहुत ज़बरदस्त पैसा बनाकर देने का दम ये रखता है। नेक्स्ट stock हमारा रहने वाला है पूनावाला फिनकॉर्प। इस stock की मैं अगर बात करूं तो ये कंज्यूमर फाइनेंस से देखने को मिलता है। थोड़ा अच्छा मार्केट कैप हम कह सकते हैं, मिड कैप की कंपनी है, लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप नज़र आता है। पिछले एक साल में stock ने लगभग तीस परसेंट के रिटर्न भी बनाकर दिए एंड फाइनेंशियल्स भी अब इसके इम्प्रूव होते हुए नज़र आ रहे हैं। ये सभी स्टॉक्स जो मैं आपको बता रहा हूँ इन सभी के फाइनेंशियल्स इम्प्रूव हो रहे हैं, इसलिए ये मेरे रडार पर हैं या मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। अगर फाइनेंशियल्स वीक होते हैं तो मैं आपको कोई भी stock ऐसा सजेस्ट नहीं करता हूँ जो कंपनी फंडामेंटली अच्छी नहीं होती। ये कंपनी फंडामेंटली काफ़ी इंप्रूव होती हुई नज़र आ रही है और पिछले एक साल में भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है, इसी वजह से इस stock में मेरी रिकमेंडेशन है। नेक्स्ट stock की अगर हम बात करें तो हो सकता है ये stock आपके पोर्टफोलियो में ज़रूर हो। चौथा जो हमारा stock रहने वाला है वो है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स मैंने बहुत पहले से अपनी रिकमेंडेशन में रखा हुआ है और इस stock की अगर हम बात करें मार्केट कैप की, एक लाख अट्ठावन हज़ार करोड़ का मार्केट कैप देखने को मिलता है। फोर व्हीलर के सेगमेंट पे कंपनी काम करती है और अभी तो बिजनेस एक्सपेंशन बहुत ही ज़बरदस्त देखने को मिल रहा है। कंपनी पिछले अगर हम तीन चार सालों से देखें तो कॉन्टीन्यूसली लॉस रिपोर्ट कर रही थी अपने नंबर्स में, बट अब नंबर में काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट है और stock इसी वजह से बड़े लेवल्स की तरफ जाता हुआ भी नज़र आ रहा है। ये stock को मैं क्लियरली बोलूँगा, अगर आप दस से पंद्रह साल के लिए होल्ड करोगे तो ये शॉर्ट शॉर्ट है कि ये आपको करोड़पति बना सकता है, क्योंकि भाई टाटा से बिलोंग करता है और जो गाड़ियाँ ये बनाते हैं लग्जरी गाड़ियों में भी कंपनी डील करती हुई नज़र आती है और यही एक ऐसा पॉइंट है जो इस कंपनी को या इस stock को बड़े लेवल्स पर लेके जा सकता है। फंडामेंटल्स इसके भी अच्छे हो रहे हैं, इंप्रूव हो रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है बाइंग तो बिल्कुल ही बनेगी। इसलिए इस stock में भी अगर आप long term के लिए चाहें तो बाइंग कर सकते हैं। चलते हैं हमारे पांचवें stock की तरफ जिसका नाम है गो फैशंस। अगर इस stock में आपने खरीदारी की है तो मुझे ज़रूर बताना। stock पिछले कुछ समय से अगर हम देखें तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन फेज में है, थोड़ा इसमें अच्छे बड़े लेवल्स बने थे, वहाँ से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग है। पिछले एक साल के अंदर इस stock में शानदार मोमेंटम बना था, तीस पैंतीस परसेंट के रिटर्न इसने बनाकर दिए। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा हलचल है तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर है इस stock में। फंडामेंटली कंपनी अच्छी है। मार्केट कैप की बात करें पाँच हज़ार दो सौ नब्बे करोड़ का मार्केट कैप है और इसे एक स्मॉल कैप कंपनी हम कंसिडर कर सकते हैं। फाइनेंशियल्स इसके काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो रहे हैं, दो हज़ार इक्कीस के कंपैरिजन में नंबर बहुत अच्छे थे। म्यूचुअल फंड यहाँ पर अपना स्टेक बढ़ाते हुए नजर आ रहे हैं और stock ने अभी भी कोई बहुत बड़ी तेज़ी अभी तक रिपोर्ट नहीं की है। जो तेज़ी बनी थी वहाँ से मार्केट की वॉलेटिलिटी और थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग के चलते stock ने करेक्शन दे दी है ऑलरेडी। तो अभी वैल्यूएशंस काफ़ी सस्ती हैं। Long term के लिए ये भी ज़बरदस्त stock रहने वाला है, क्योंकि कंपनी जिस सेगमेंट पे काम करती है वो है कंज्यूमर डिस्क्रिशनरी, यानी कि अपाल्स एंड एसेसरीज, कपड़ों के सेगमेंट पे काम करती है। और ये ऐसा सेगमेंट है भाई जिसकी डिमांड कभी भी ख़त्म नहीं होने वाली है। ऐसा तो है नहीं है ना कि आज मैं कपड़े पहन रहा हूँ, पाँच साल बाद नहीं पहनूंगा, पाँच साल बाद भी पहनूंगा, दस साल बाद भी पहनूंगा, और मैं पैदा होने से लेके मरने तक कपड़े ही पहनूंगा। ऐसा तो कोई भी बच्चा नहीं होगा जो कपड़े ना पहनता हो। अगर हम आदिवासियों की बात करें या किसी ऐसे सेगमेंट की जो ऐसा तबका है जहाँ पे वो चीज़ ही अवेलेबल नहीं है, तब तो बात अलग है। अदरवाइज़ तो अगर हम देखें तो पैदा होने से लेके मरने तक जैसे किसी को खाना पीना दवाइयाँ ये सब चाहिए कंपलसरी। मोस्टली अगर हम देखें आजकल शरीर ऐसे ही हो गए हैं कि दवाइयों के बिना काम भी नहीं होता। तो ऐसे ही ये भी है कि कपड़ों का काम है, अगर कंपनी कपड़े बना रही है तो कहीं ना कहीं भाई कपड़ों की ज़रूरत तो सभी को पड़ेगी ना, तो इसलिए एक अच्छा समय हम कह सकते हैं अभी है stock सस्ती वैल्यूएशन पे है खरीदारी के लिए। छठे stock की तरफ चलते हैं। ये मैंने काफ़ी बार पहले भी रिकमेंड किया है, Sona B L W Precisions Forging Limited. और इस stock की अगर हम बात करें तो ये एक मिड कैप सेगमेंट से देखने को मिलता है। ऑटो पार्ट्स में ये कंपनी डील करती है। लगभग सत्ताईस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। फंडामेंटली कंपनी बहुत शानदार है और फाइनेंशियल्स के इंप्रूव हो रहे हैं पिछले तीन चार सालों से लगातार। वो अपने आप में बताते हैं कि कंपनी आने वाले चार पाँच सालों में बहुत बड़े लेवल पे पहुंच जाएगी, क्योंकि ये वो stock है अभी छोड़ दिया तो बाद में शायद ही आपको मौका मिले पकड़ने का। एक बार मोमेंटम बन गया, रैली आ गई तो फिर शायद आपको ये दोबारा एंट्री के मौके भी ना दे। ऑलरेडी इस stock में या जो भी ऑटो इंडस्ट्री के stock हैं उनमें अच्छा खासा कंसोलिडेशन हो चुका है। stock की जो भी तेज़ी थी बहुत बड़े लेवल पे ये पहुंच गया था, वहाँ से अच्छी खासी करेक्शन हो चुकी है। बहुत ही सस्ती वैल्यूएशंस पे अभी ये ट्रेड कर रहा है। एंट्री के लिए काफ़ी अच्छे मौके यहाँ पर हमको अभी मिल रहे हैं। लास्ट stock की तरफ चलते हैं जिसका नाम रहने वाला है team lease services limited. Stock थोड़ा सा बड़ा है, ढाई हज़ार रुपये की रेंज के आसपास ये stock ट्रेड करता है। कंपनी एम्प्लॉयमेंट सर्विसेज के सेगमेंट पे काम करती है और मार्केट कैप चार हज़ार तीन सौ करोड़ का यहाँ देखने को मिलता है। अगर इस stock के भी अगर हम बात करें तो फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे हैं, कंपनी फाइनेंशियल ट्रेंड को काफ़ी अच्छे से फॉलो कर रही है ज़बरदस्त मोमेंटम के साथ। और यहाँ पर पिछले तीन से छः महीने में म्यूचुअल फंड ने ऑलमोस्ट चार से साढ़े चार परसेंट का स्टेक यहाँ पर बढ़ा लिया है। तो म्यूचुअल फंड का स्टेक बढ़ने का एक क्लियर साइन ये भी होता है कि हाँ stock अब मोमेंटम बनाने वाला है। और जितने भी stock मैंने आपको बताए ये सभी अगर आप Long term के पॉइंट ऑफ व्यू से रखते हो अपने पोर्टफोलियो में तो सभी के अंदर इतना पोटेंशियल है कि Long term में पंद्रह साल बीस साल के अंदर आपको करोड़पति भी बना सकते हैं। आप बहुत सारे लोगों को ये लगता है कि पंद्रह से बीस साल में करोड़पति नहीं बना जा सकता, तो आप चैनल पे विजिट कीजिए। रिसेंटली मैंने बजाज फाइनेंस की हिस्ट्री पूरी शेयर की है, टाइटन की हिस्ट्री हमने share की है, संवर्धना मदरसन की हिस्ट्री हमने पूरी share की है। तो चेकआउट करो, आपको समझ में आ जाएगा कि long term में कितना ज़बरदस्त मार्केट पैसा बनाकर देती है। अगर 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल का विजन है तो ये एक एक stock अगर आपने 100-100 क्वांटिटी भी लेके छोड़ा है ना, तो एक एक stock आपकी वैल्यूएशंस को करोड़ों रुपए में कन्वर्ट करने का दम रखता है। तो ये अपडेट थी इन सभी स्टॉक्स के लिए। फिलहाल मैं इस वीडियो को करता हूं एंड उम्मीद करता हूं वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो मेक श्योर लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और इसी तरीके की और वीडियोस आपको चाहिए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। फिर मैं आपको डेडिकेटेड जिस भी टॉपिक पे आप वीडियो बोलोगे वो मैं बना दूंगा, चाहे वो स्मॉल कैप की वीडियो हो, चाहे वो मिड कैप की वीडियो हो, चाहे वो लार्ज कैप की वीडियो हो, चाहे वो माइक्रो कैप कंपनीज़ की वीडियो हो जो काफ़ी ज़्यादा हाई रिस्की हाई वॉलेटिलिटी होती हैं। तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना, मेरी भी पूरी कोशिश रहेगी जल्द से जल्द उस टॉपिक के ऊपर वीडियो मैं पोस्ट करूँ। फिलहाल इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं जल्दी नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए tata bye bye and thank you for watching.